अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। तो आज मैं आप सबसे Pizza Pie की रेसिपी शेयर कर रही हूँ और अगर आप एक ही तरह का पिज़्ज़ा खा खा के बोर हो गए हैं तो आप Pizza Pie ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और इसकी डो इतनी सॉफ्ट और इतनी यमी सी बन के रेडी हुई थी कि आप इसके फ़ैन हो जाएंगे। तो चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। और ये तो देखने से ही बहुत यमी लग रही है, तो अगर आप चाहें तो आप इसे Iftari में भी बना सकते हैं, आपको ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए रेसिपी बनाते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने एक बोल में हाफ़ कप गर्म पानी ले लिया है और दो टीस्पून मैं इसमें यीस्ट ऐड कर रही हूँ। शुगर ऐड करूँगी मैं इसमें वन एंड हाफ़ टी स्पून और इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करूँगी और कवर करके दस मिनट के लिए राइस होने के लिए साइड पे रख दूँगी। तो ये प्रोसेस करने से बहुत ज़्यादा सॉफ्ट सी डो बन के रेडी होती है। अगर आप सॉफ्ट सी डो बनाना चाहते हैं Pizza Pie के लिए तो आप इस प्रोसेस को ज़रूर करें। और अब मैंने यहाँ पर एक बोल ले लिया है, इसमें मैं तकरीबन ढाई कप मैदा ऐड कर रही हूँ। नमक ऐड करूँगी मैं वन टीस्पून और नमक आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। और अब जो हमने बैटर रेडी करके रखा था यीस्ट का, वो हम इसमें ऐड करेंगे। तो बस पहले हम इसे स्पैचुला की मदद से अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और अब मैं इसमें एक अंडा ऐड करूँगी रूम टेम्परेचर का, और इसे भी मैं मिक्स कर रही हूँ। और अब ऑयल ऐड करूँगी मैं इसमें दो टेबल स्पून और फिर जितने भी हमें ज़रूरत होगी इसे अच्छा सा पेस्ट बनाने के लिए तो हम नीम गर्म पानी का इस्तेमाल करेंगे और इसे अच्छा सा पेस्ट सा बना लेंगे। और आप सोच रहे होंगे कि हम इसे गूंद क्यों नहीं रहे जिस तरह से हम पिज़्ज़ा की डो को गूंदते हैं। और अगर आप भी इसी तरह से सॉफ्ट सी डो चाहते हैं बिल्कुल Pizza Pie की तरह से, तो आपको भी इसी तरह से प्रोसेस करना होगा। और इसे इस तरह से ही बिल्कुल सॉफ्ट सा हम इसे गूंद देंगे पहले और फिर हम इसमें ड्राई फ्लावर भी ऐड करेंगे। तो ये देखिए बिल्कुल स्टिकी सा हो गया है और अब मैं इसमें मैदा ऐड करूँगी। तो यहाँ पर मैं हाफ़ कप मैदा मज़ीद इसमें और ऐड कर दूँगी। और अब हाफ़ कप मैदा ऐड करके मैं इसे अच्छी तरह से गूंद लूँगी बिल्कुल सॉफ्ट सा। और मैंने इसमें टोटल तीन कप मैदा यूज़ किया है। स्टार्टिंग में ढाई कप यूज़ किया था और आखिर में मैंने इसमें हाफ़ कप ऐड किया है। और इसे मैं अब हल्का सा गूंद लूँगी बिल्कुल सॉफ्ट सा। तो बस डो हमारी रेडी हो चुकी है और मैं इसे बड़े बोल में शिफ्ट करूँगी ताकि इसको राइज़ होने का भी थोड़ा स्पेस मिले। तो मैंने बोल में नीचे पहले ऑयलिंग कर ली है ताकि ईजीली ये रिमूव हो जाए और ऊपर भी मैंने हल्का सा इसे ऑयलिंग कर दिया है और मैं इसे कवर करके एक से दो घंटे के लिए राइज़ होने के लिए रख रही हूँ।
और जब तक डो हमारी राइज हो रही है तो हम इसकी फिलिंग रेडी करते हैं। तो एक पैन में मैंने दो टेबल स्पून ऑयल ऐड किया है और दो टेबल स्पून मैंने इसमें क्रश गार्लिक यानी लहसुन ऐड किया है। बस हल्का सा इसे फ्राई करूँगी और मैं इसमें एक मीडियम साइज़ की ऑमलेट कट की हुई प्याज ऐड कर रही हूँ। इसे भी मैं हल्का सा फ्राई कर रही हूँ एक से दो मिनट के लिए। तो बस प्याज हमारी सौते हो चुकी है और मैं इसमें चिकन ऐड कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर तकरीबन 700 ग्राम्स यानी कि तकरीबन तीन पाव के करीब चिकन ऐड की है। इसे मैंने बिल्कुल बाइट साइज़ कटिंग में कट किया है। और अब हम इसे फ्राई करेंगे ताकि ये अपना कलर चेंज कर ले और वाइट हो जाए। तो चिकन का कलर भी चेंज हो चुका है। अब मैं इसमें कुछ सीजनिंग करूँगी। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं सॉल्ट ऐड करूँगी वन टीस्पून या अकॉर्डिंग टू टेस्ट भी ऐड कर सकते हैं आप। काली मिर्चों का पाउडर ऐड करूँगी वन टीस्पून, भुना कुटा ज़ीरा पाउडर वन टीस्पून, सूखा धनिया powder one teaspoon, red chilli powder add करूँगी मैं वन टीस्पून और साथ ही मैं इसमें ओरिगनो ऐड करूँगी half teaspoon, red chilli flakes add करूँगी वन एंड हाफ टी स्पून और इन तमाम स्पाइसेस को अच्छी तरह से मैं मिक्स करूँगी। तो बस अच्छी तरह से इन्हें मिक्स करने के बाद मैं इसमें कुछ सॉसेस भी ऐड करूँगी। तो वन टेबल स्पून मैंने इसमें हॉट चिली सॉस ऐड किया है, आप कोई भी शेजवान सॉस भी ऐड कर सकते हैं। और टू टेबल स्पून मैंने इसमें केचप ऐड कर दिया है। तो बस इन्हें मिक्स करेंगे और पाँच से दस मिनट के लिए बिल्कुल स्लो फ्लेम पे इसे कवर करके चिकन टेंडर होने तक हम इसे कुक कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, चिकन हमारी बिल्कुल टेंडर हो चुकी है और पानी भी बिल्कुल इसका ड्राई हो चुका है और बिल्कुल भी पानी डालने की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ी क्योंकि बिल्कुल छोटे छोटे चंक्स थे ना, तो ये चिकन फ़ौरन ही टेंडर हो गया है। और अब मैंने एक मीडियम साइज़ की बेल पेपर लेकर उसे छोटे छोटे से चंक्स में कट किया था और मैंने इसमें वो ऐड कर दिए और ये बिल्कुल हम लास्ट में ऐड करेंगे। और बस जैसे ही मैंने इसमें शिमला मिर्च ऐड की तो मैंने फ्लेम ऑफ कर दिया था। तो जब तक फिलिंग हमारी रेडी हो रही है हम इसके लिए एक पैन रेडी कर रहे हैं। तो मैं यहाँ पर इसे रेक्टेंगल शेप में बना रही हूँ जिसमें हम बिस्किट वगैरह बेक करते हैं। तो सबसे पहले मैं इसे अच्छी तरह से ब्रश से ऑयलिंग कर लूँगी। तो ये देखिए डो भी परफेक्टली बिल्कुल राइज हो चुकी है। मैंने इसे दो घंटे के लिए कवर करके रखा था। और अब मैं इस डो के दो पीसेस कर लूँगी बीच से कट लगा के और फिर हम इसके अलग अलग से दो पेड़े रेडी कर लेंगे। और हमें इसकी दो लेयर्स रेडी करनी है। जिस तरह से हम पिज़्ज़ा की एक लेयर रेडी करते हैं तो हमें Pizza Pie के लिए दो लेयर्स रेडी करनी है। तो सबसे पहले मैं काउंटर पर थोड़ा सा आटा डस्ट करूँगी। एक पेड़ा रखेंगे और इसके ऊपर हम आटा डस्ट करके इसे रेक्टेंगल शेप में बेलेंगे। तो बस मैंने इसे रेक्टेंगल शेप में बेल लिया है और अब मैं इसे इस तरह से रोलिंग पिन की मदद से इसे हल्का सा कवर करूँगी और इसे इस तरह से रोल करते हुए मैं इसके ऊपर जो पैन हमने रेडी करके रखा था और इस तरह से हम इसके ऊपर फैला देंगे। और बस बाकी का हम हाथ से इस तरह से स्प्रेड करेंगे।
तो ये देखिए मैंने इसे पूरे पैन में अच्छी तरह से स्प्रेड कर लिया है और अब मैंने जो फिलिंग रेडी करके रखी थी वो मैं इसके ऊपर स्प्रेड कर रही हूँ। और अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सबसे मेरी एक हम्बल सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा और इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले देखने को मिलेगी। और वीडियो इस स्टेज पे अगर ज़रा सी भी अच्छी लगे तो इसे थम्स अप ज़रूर दीजिएगा। तो बस मैंने इस पर चिकन ऐड कर दी थी और अब मैं इस पर ढेर सारी cheddar and mozzarella cheese mix करके वो इस पर ऐड कर रही हूँ। और अब जो एक पेड़ा हमने साइड पे रखा हुआ था उसे भी मैं इस तरह से बेल लूँगी और इसी तरह से मैं रोलिंग पिन की मदद से रोल करते हुए, और बस ये हमारे Pizza Pie के ऊपर इस तरह से सेट हो जाएगा ईजीली। कॉर्नर्स को अच्छी तरह से प्रेस करूँगी और फिर मैं इस तरह से इसको फोल्ड करती रहूँगी अंदर की तरफ। और चारों कॉर्नर्स इस तरह से प्रेस करने के बाद मैं इसके ऊपर हाथ से निशान बना दूँगी ताकि ये ईजी रहे हमें बाद में। और ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि इस रेसिपी के लिए आपके पास इस तरह की रेक्टेंगल डिश हो, आपके पास अगर पिज़्ज़ा की डिश भी अवेलेबल है तो आप उस गोल डिश में भी इस तरह से बना सकते हैं। तो आप भी इस तरह से वेरिएशंस करते रहा करें। बहुत ही सिंपल सी डिश होती है लेकिन वो बहुत ही स्पेशल लगती है और बच्चे और फैमिली इस तरह के डिफरेंट सी चीज़ों को देखकर बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं। और हम किचन क्वींस को और क्या चाहिए, हम यही चाहते हैं कि वो हमेशा खुश रहें, हेल्दी रहें और हेल्दी खाएं। तो बस इसके ऊपर मैं अच्छी तरह से मिल्क अप्लाई कर दूंगी ताकि बहुत ही अच्छा सा कलर भी आ जाए। और मिल्क अप्लाई करने के बाद मैं इसके ऊपर जो हमने कॉर्नर्स इसके बनाए हैं हाथों की मदद से इसके ऊपर मैं Cheese ऐड कर रही हूँ। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो ये देखिए Cheese अप्लाई हो चुकी है और मैं इसके ऊपर कांटे की मदद से इस तरह से निशान बनाऊंगी ताकि ये फूले ना बहुत ज़्यादा और अपनी शेप में ही रहे जब हम इसे बेक करेंगे। तो इसके बाद मैं इसके ऊपर सेसमी सीड यानी कि तिल ऐड कर रही हूँ। और यहाँ पर मैंने वाइट और ब्लैक दोनों कलर के तिल ऐड किए हैं। अगर आपके पास कलौंजी अवेलेबल हो तो आप वो भी ब्लैक कलर के तिल की जगह ऐड कर सकते हैं, इससे बहुत ही अच्छा सा एक लुक आ जाता है। तो बस दोनों तरह के तिल मैंने इसके ऊपर स्प्रिंकल कर दिए हैं और अब मैं इसके ऊपर हल्का सा हरा धनिया भी ऐड कर रही हूँ। और अब ये बिल्कुल रेडी हो चुकी है बेकिंग के लिए और मैं इसे बेक करूँगी। तो मैंने यहाँ पर इसे 180 डिग्री सेंटीग्रेड पर 30 से 40 मिनट के लिए बेक किया था और ये परफेक्टली बहुत ही अच्छी तरह से बेक हो चुकी है। और ये देखिए माशाल्लाह से कितना ज़बरदस्त सा कलर आया है इसके ऊपर। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और आप अगर चाहें तो आप इसे बच्चों की बर्थडे पार्टी में भी बना सकते हैं या फिर आप इसे डिनर में भी एंजॉय कर सकते हैं। और ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह से देखने में ही कितनी ज़बरदस्त सी लग रही है और खाने में तो ये बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार थी। और आप भी इस यमी सी डिश को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो please subscribe to my channel and I will see you in my next video. अल्लाह हाफिज़।